और दूसरी बात जी, बुडिया घर का सारा काम करती है जी, अगर बुडिया मर गी तो फिर घर का काम कौन करेगा, अब मुस्के तो घर का काम होने वाला है नहीं, ये तो मैंना आपको शादी से पहले ही बता दिया था, और एक बात और जी, मैंना आपको का था कि घर की गुलाबो मुझे तुने मुरक समझाए क्या ये बुड़िया है न गर में रखवाली करने के लिए फिर हमें कुटे की क्या जुरूरत समझी गुलाबो तु ये क्या बोल रही है मैं मर जाओंगा तु मेरे बगेर कैसे रह पाएगी गुलाबो कोई बात नहीं जी अगर आपको कुछ हो गया न तो मैं दूसरी शादी कर लूँगी मगर मैं अपना गुर्दान नहीं दूँगी जी ए बुड़िया तु अभी तक सब्जी काट रही है रोटी कब बनाएगी तु मेरा भूग के मारे हाल खराब हो रहा है मेरी हालत पतली हुई जा रही है बेटा बस थोड़ी देर और रुख बेटा तु ये शराब पीनी छोड़ क्यों नहीं देता ये बुड़िया ज्यादा लेक्चर नहीं नो लेक्चर तु फटा फट अपना काम कर बस मुझे याद आया आज तेरी बुड़ापा पैंचन आने वाली थी ला मुझे पांसो रुपए दे जल्दी मगर क्यों ज्यादा अगर-मगर नहीं मेरे साथ जो मैंने कहा वो कर लापैसे दे मुझे बेटा मेरे पास सिर्फ पांसो रुपए हैं और मुझे दवा भी लानी है तेरे बाकी पैसे कहा गई बुड़िया बेटा बाकी पैसे तो आज सुबा मेरी बेटी ले गई यां अन्य उसका ठेका ले रखा एक ठेका है हमने उसकी हमने शादी कर दी तो रहे ना अपने परिवार के साथ खुश है हमें परेशान करने क्यूं आ जाती है वह यहां पे बेता मैं अपनी बेती की नहीं तेरी पत्नी गुलाबो की बात कर रही हूँ ए बुड़िया तु मेरी क्या चुगली कर रही है गुलाबो तु मा से पैसे लेकर गई है क्या हाँ जी मैंना ब्यूटी पादर जाकी आई हूँ आपको तो पते हैं ना कि दूप में काम करकर के मेरा सारा का सारा रंग काला पड़ी है इसलिए कोई बात नी गुलाबो कोई बात नी केरियोन मा चल मुझे पान सो रुपए दे द्वल्दी से बेता मगर मेरी दवाई ए बुड़िया तु दे देन अपने बेटे को पैसे और वैसे भी अपके बार दवाई नहीं लाएगी तो मर थोड़ी ना जाएगी और वैसे भी गुलाबो अगर ये बुड़िया दवाई के बिना मर भी गई तो हमें कोन सा फरक पड़ता है अरे ना जी न शुब शुब बोलो ऐसा मत बोलो आप अगर ये बुड़िया मर गी ना तो हमारा तो मोट नुकसान हो जाएगा जी वो कैसे गुलाबो मैं आपको सुमझाती हूँ देखो जी इस बुडिया की हर मीने की 2000 रुपे की पेंशन आती है न वो 2000 रुपे काम तो हम दोनों के ही आते हैं अगर ये मर गई तो फिर पैसे आने बंद हो जाएंगे न और दूसरी बात जी बुडिया घर का सारा काम करती है जी अगर बुडिया मर गी तो फिर घर का काम कौन करेगा अब मुझ के तो घर का काम होने वाला है नहीं ये तो मैंना आपको शादी से पहली बता दिया था और एक बात और जी मैंना आपको कहा था कि घर की रखवाली के लिए कुत्ता ला दो आप कुट्टा अभी तक क्यों ने के आई आरे गुलाबो मुझे तुने मुरक समझा है क्या ये बुड़िया है न गर में रखवाली करने के लिए फिर हमें कुट्टे की क्या जुरुरायत समझी ओके ओके जी आप एकदम राइट बोले अब तो आप समझ गए न कि इस बुड़िया के मनने से हमें क्या क्या नुक्सान हो सकता है गुलाबो तेरे जैसी समझदार पत्नी पाके तो मैं धन्ने हो गया धन्ने ए बुड़िया अब मैं ये मगल मचके आसू हमें ना दिखा और जल्दी से खड़ी होके ना रोटी सब्जी बना ले मुझे बहुत जोर की भूख लगी है एक बात और सब्जी ना चटपटी बनाना समझी ए बुड़िया तुझे सुनाई नहीं दे रहा क्या गुलाबो क्या बोल रही है चल फटावट खड़ी और काम पे लग जा मैं जी मट्रू की सारी रिपोर्ट आ चुकी है ज्यादा सराब पिने की वज़े से इसके दोनों गुर्दे खराब हो चुके हैं अब मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ अरी को डोक्टर साव क्या कहारे है कुछ तोघा प्लीज में आपके हाँ झोड़त को अम्यरे बेटे को मत जालो और या बेते को मचा लू कि देखớiब ये आपके बेटे और चाता मगर मगर क्या डॉक्टर साब कुछ तो बोलिये अगर इन्हें एक गुर्दा मिल जाये तो कि डॉक्टर साब मैं दूंगी अपने बेटे को गुर्दा भस आप इन्हें बचा ली चीए यह बुडिया तेरा गुर्दा तो वैसे भी बुदापे की वज़े से खराब हो गया होगा मुझे नहीं चीए तेरा गुर्दा तू क्यों देगी मुझे गुर्दा मुझे गुर् सरंपतनी गुलाबो गुलाबो बोल मुझे तू अपना एक गुर्दा देगी ना गुलाबो तू चुप क्यों है मैं तेरा सुआग हूँ सुआग अरे हम दोनों ने साथ जीने मरने की कस्में खाईये कस्में मैं मोत के कगार पर खड़ाओं बोल गुलाबो तू मुझे गुलाबो बस जी मैं आपको अपना गुलाबो तो यह क्या बोल रही है मैं मरजाउगा तुम मेरे बगर कैसे रह पाएगी गुलाबो कोई बात नहीं जी, अगर आपको कुछ हो गया ना, तो मैं दूसरी शादी कर लूँगी, मगर मैं अपना गुर्दान नहीं दूँगी जी मा, मा मुझे माफ करते मा, मैं पापी हूँ मा पापी हूँ, मैंने मेरी दिवी जैसी मा का दिल दुखाया, वो भी इस पत्री की केले पे, इस पत्री की केले पे, मा, मैं कैसे बूल गया था कि इस अंसार में मा से बढ़ कर कुछ नहीं होता, मुझे माफ करते मा, मैं पापी हूँ, मा पापी तुम दोनों मा बेटा करो भरत मिला, मैं चली अपने माई के दोक्टर साब, आप मेरा गुर्दा ले लो, मेरे बेटे को बचा लो, दोक्टर साब, मेरे बेटे को बचा लो देखो बेटे जी, आपको गुर्दा देने की कोई जुरूरत नहीं है, आपके बेटे के दोनों गुर्दे बिल्कुल ठीक है सच में डोक्टर साब? हाँ बेटे जी, ये बिल्कुल सच है, मैं तो मट्रू को एहसास कराना चाहता था कि मा से बढ़के इस दुनिया में कुछ भी नहीं है नमस्कार भाईयो बेहनों, हम जो ये वीडियो आपके लिए बनाते हैं, ये केवल मातर मनोरंजन के लिए सामाजिक संदेश देने के लिए अगर फिर भी हमारी वज़य से किसी का भी वीडियो के माद्यम से अगर भूल से भी दिल दुखता है, तो हम उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं अगर आप सबको हमारा वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेर कीजिएगा, कोमेंट कीजिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा और सब्सक्राइब के साथ एक छोटी सी बैल आइकन है न, उसे जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जो भी नए वीडियो अपलोड करते हैं, उसका नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे धन्यवाद